इस नियूज इस ब्राइब भूशन जलर सोलन और मंटी में रेट को लेकर अभी तक डिजिटल स्क्रीन का प्रावधान नहीं हो पाया है अनाजों की तरह जैसे या तिलन है या डाले हैं जिस तरह उसमें एक न्यूनतम समर्थन मुल्ले दिया जाता है तो सब्जियों के अंदर भी नियुन नतम समर्थन मुल ले दिया जाए और उसे अगर लागू करना है सरकार ने तो सरकार को साइमलटेनियसली एक सब्जियों पर अधारित एक उद्योगों को बनाना होगा और साथ में कोल स्टोरेज की एक फेसलिटी देने होगी ये भी सब्जी उत्पादकों की आज मुख्य मांग है और सबसे बड़ी जो मांग है जिसलिए आज बैठक भी रखी गई इन मुद्दों को लेते हुए जो सोलन मंडी है जहां पर पांच जिलों का जो किसान है विशेश रूप से जो टमाटर उत्पादक है हिमाचल में लगवग स्तारा लाक मिट्रिक टन जो सबजी पैदा होती है उसमें पांच लाक मिट्रिक टन के करीब जो टमाटर पैदा होता है उसमें का 50 प्रतीशत केवल सोलन में है तो वो किसान है वो बहुत ज़्यादा परभावित है तो इसलिए सोलन मंडी से सबंदित जो मुद्दे हैं उसको एक अधार मान कर दो तारिक को एक महा पंचायत रखी गई है नया जो बस सड़ा है उसके सामने और उसके माध्यम से एक दबाब बनाय जाएगा पॉलसी मेकर के उपर, APMC, मार्केटिंग बोर्ड और हिमाचल सरकार के उपर कि किसानों की सब्जी उत्पादकों के जो मुद्दे हैं और जो मंडी से सबंदित हैं उसे तुरंद इंप्लिमेंट किया दिवेहमाचल वेब टीवी के लिए सोलन से जय ठाकुर के साथ अधित्य सोफत के रिपोर्ट यदि आप गहनों के शौकीन हैं और खरीदारी के सोच रही हैं तो वशें आएं भूशन ज्विलर्स सोलन की भूशन ज्वेलर्स आपके लिए लाएं हैं पारंपरिक एवं आधुनिक आभूशन का बेजोड़ खजाना वो भी बेहत खिफाईती दामों पर भूशन ज्वेलर्स आभूशनों की दुनिया का वो नाम है जो कम ही समय में नामी आभूशन भिमाताओं में शुमार हो गया है भूशन ज्वेलर्स आभूशनों की खरीद लग किटी अकाउंट खोलने पर ग्राकों के उसनिशत उपहार दिये जाते हैं डायमेट के खरीद पर 40% की छूट दी जा रही है तो देर किस बात की अपनी सुन्दरता को चारचान लगाने के लिए चले आए भूशन ज्वेलर्स सोलन